नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पे। तो फाइनली अब पता लग चुका है दोस्तों कि Poco Pad जो कि एक टैबलेट होने वाला है वो कब लॉन्च होगा। That is 23 मई को Poco F6 series के साथ में ये दोस्तों ये ग्लोबली लॉन्च होगा। That means ये इंडिया में भी डेफिनेटली लॉन्च होगा। बाय the way दोस्तों मैं बता दूँ कि Poco Pad ऑलरेडी चाइना में लॉन्च हो चुका है किसी और नाम से। जी हाँ, किसी और नाम से, लेकिन जो ग्लोबली मिलेगा ये Poco Pad के नाम से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो आइए जानते हैं इसके सारे क्या कुछ जो है स्पेसिफिकेशंस रहेंगे, क्या कुछ जो है इसकी प्राइसिंग यहाँ पे रहेगी। नाउ मैं आपको एक बात बता देता हूँ यहाँ पे कि Redmi Pad Pro जो है, जो कि चाइना में लॉन्च हुआ है with Snapdragon 7s Gen 2 processor, वही सेम जो है दोस्तों Poco Pad के स्पेसिफिकेशंस रहने वाले हैं। That means just rebranding या फिर रीनेमिंग का केस आप लोग मान लीजिए, इसको यहाँ पे Xiaomi play out कर रही है। नाउ यहाँ पे एक चीज क्रिस्टल क्लियर आप लोगों को पहले से ही मैं बताता चलूं कि प्राइस को लेके क्या हाल आपका होने वाला है, ठीक है। नाउ देखो इंडिया में कौन सा टैबलेट होता है, Xiaomi Pad 6। तो ये एक जो टैबलेट है ना, कहीं ना कहीं मान के चल सकते हैं दोस्तों, पावरफुल जो यूजर्स हैं उनको टारगेट किया हुआ है, राइट। ये जो है मल्टी मीडिया पर्पस या फिर एंटरटेनमेंट पर्पस के हिसाब से तो है ही है, लेकिन उस पर बहुत ज्यादा फोकस नहीं है। ये हर चीज जो है बैलेंस तरीके से करने की यहाँ पे कोशिश करता है। तो अभी तक Xiaomi के पास में ऐसा कोई टैबलेट नहीं है जो कि बहुत ज्यादा एंटरटेनमेंट फोकस वाला जो है टैबलेट हो। Now before I move on, एक और चीज आप लोगों के दिमाग में क्लियर होनी चाहिए कि ये पूरी की पूरी जो है लैडर कैसे काम कर रही है। आपने देखा होगा Xiaomi की तरफ से Redmi Pad SE है, ठीक है। Redmi Pad ही, Redmi Pad SE के ऊपर का जो टैबलेट है ये वाला होगा आपका Redmi Pad Pro। आइए जानते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में, फिर जो है मैं आप लोगों को कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से इसकी जो है प्राइसिंग में यहाँ पे बताऊंगा। नाउ ये है दोस्तों Xiaomi की ऑफिशियल वेबसाइट जो कि चाइना में है। मैंने इसको जो है गूगल ट्रांसलेट की मदद से यहाँ पे ट्रांसलेट किया हुआ है। Now colours के लिए मैं जो है ये वाला पेज आप लोगों को यहाँ पे दिखा रहा हूँ, जिसके आप लोग देख सकते हैं ग्रीन है, थोड़ा हल्का ब्लू है, थोड़ा हल्का ग्रे है। ये तीन चार तरीके के जो है कलर्स आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम that और डीप स्पेसिफिकेशंस जानने हैं क्रिस्टल क्लियरली, तो मैं आप लोगों को चलता हूं यहाँ पे गिज्मो चाइना की वेबसाइट पे, जहां पे सब चीजें बहुत ही साफ सुथरे तरीके से लिखी हुई हैं और जो फोटोज इन्होंने अटैच की हुई हैं they represent lot of things. तो जैसे कि आप लोग पीछे देख सकते हैं, पीछे जो है आप लोगों को दो कैमरा देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। तो Snapdragon 7s Gen 2 processor आपको मिलता है। तो इसलिए मैंने आप लोगों को जो है शुरुआत में ही बता दिया था कि ये एक काइंड ऑफ एंटरटेनमेंट टैबलेट होगा, ठीक है। इसमें बाकी सारी चीजें हो सकता है कि आपको अप टू the specifications ना मिले, जैसे कि प्रोसेसर आपका हो गया, ठीक है। Snapdragon 7s Gen 2 जो है प्रोसेसर आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। साथ में अगर हम बात करें तो 33 वॉट की जो है चार्जिंग आप लोगों को मिलती है, 10,000 एम एच की आप लोगों को बैटरी यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे बैटरी काफी ज्यादा बड़ी है considering it's just 12.1 inch tablet, ठीक है। तो ये एक चीज है, मतलब बैटरी के जो टैबलेट का साइज है उस हिसाब से बैटरी आपको जो है काफी ज्यादा बड़ी देखने को मिलती है। साथ ही में 249 पीपीआई की जो है आप लोगों को पिक्सल डेंसिटी देखने को मिल जाती है। It's a some sort of quad HD plus resolution आप लोग ले सकते हैं, जो कि अच्छी चीज है। तो मैं आप यह टैबलेट अगर आप लेते हैं तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि डेफिनेटली आप जो है इसको यूट्यूब पे प्ले करें, यूट्यूब प्ले करें तो 1440p resolution पे प्ले करें। It will be a very good experience. Now, the panel is not OLED panel, it's a good quality IPS display. 600 nits की ब्राइटनेस है। यहाँ पे आप लोगों को डीसी डिमिंग का सपोर्ट मिल जाता है, डॉल्बी विजन का जो है यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। 600 निट्स की जो है पीक ब्राइटनेस है, that means बहुत ही अच्छी क्वालिटी की जो है आईपीएस पैनल इन लोगों ने यहाँ पे डाली हुई है। And most probably this is I think a 12 bit display, जिस हिसाब से ये लोग बोल रहे हैं 67.7 बिलियन कलर, तो 12 बिट डिस्प्ले में ही जो है इतनी आपको देखने को मिलता है। नाउ पहली चीज, पहली बात ये चीज ट्राई हो रही है डिस्प्ले में, इसमें आप लोगों को अडेप्टिव रिफ्रेश रेट का जो है कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। That means 30 hertz से लेके 120 हर्ट्ज तक जो है आप लोगों को यहाँ पे रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा, which is kind of good. तो बैटरी कंजप्शन भी जो है आपका थोड़ा यहाँ पे कम होते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। 33 वॉट की जो है फास्ट आप लोगों को चार्जिंग देखने को मिलती है। बैक साइड में आप लोगों को 8 मेगापिक्सल का जो है, अ, सेंसर देखने को मिलता है कैमरा वाला, तो which is just good for, uh, like photo scanning हो गया, डॉक्यूमेंट स्कैनिंग हो गया, उन सब के लिए काफी ज्यादा अच्छी चीज है। Now here is something very interesting, इसमें अभी भी आप लोगों को जो है 3.5 mm का ऑडियो जैक देखने को मिलता है। और अगर मैं ब्लूटूथ सपोर्ट की बात करूं तो यहाँ पे बहुत सारे कोडेक का सपोर्ट आप लोगों को मिलता है when it comes to the audio. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि ये पूरा का पूरा मल्टीमीडिया के सराउंडिंग है जो टैबलेट आपको देखने को मिलता है। क्वाड स्पीकर्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं, अलग टाइप के जो है आप लोगों को कोडेक्स देखने को मिलते हैं, ऑडियो जैक देखने को मिलता है और वेट भी जस्ट 571 ग्राम आप लोगों को देखने को मिलता है। एंड बिलीव मी गाइस, ये पहला ऐसा टैबलेट है जो कि Android 14 hyper OS operating system के साथ में आप लोगों को बाय डिफॉल्ट देखने को मिलता है। Now here comes the very interesting part, the pricing. जैसे कि मैंने आपको बताया छह एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला जो वेरिएंट है आप लोगों को लगभग सत्ताईस हजार रुपए का देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो हो सकता है बहुत सारे लोगों को जो है यहाँ पे प्राइस टू ऑफरिंग का जो रेशियो है उतना ज्यादा ठीक ना लगे, लेकिन you got to understand friends कि ये वाला जो टैबलेट है ज्यादातर फोकस्ड है मल्टीमीडिया की तरफ। एंड मल्टीमीडिया की जो भी चीजें होती हैं, चाहे आप स्क्रीन ले लो, स्पीकर्स ले लो, चाहे आप उसकी अच्छी क्वालिटी की स्क्रीन की ब्राइटनेस ले लो, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा महंगी आती हैं। सो समवेयर कॉस्ट कटिंग यहाँ पे इन लोगों ने की हुई है ताकि जो शाओमी है इस चीज को थोड़ा सा जो है बैलेंस करके रख सके when it comes to the pricing. आपका क्या मानना है दोस्तों, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में।